टेलीपेथी बोलने या लिखने जैसे शारीरिक संचार की आवश्यक्ता के बिना केवल अपने दिमाग का उप्योग करके दूसरों के साथ समवाद करने की ख्षमता है यह extrasensory perception, ESP का एक रूप है जिसे कुछ व्यक्तियों में संभव माना जाता है टेलीपेथी की उत्पत्ती पूरी तरह से समझ में नहीं आई है लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि यह संचार के एक प्राचीन रूप का आवशेश हो सकता है जो बोली जाने वाली भाशा से पहले का है ऐसा माना जाता है कि यह भौतिक इंद्रियों के उप्योग के बिना एक व्यक्ति के दिमाग से दूसरे व्यक्ति के दिमाग में जानकारी स्थानांतरित करके काम करता है